वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
तो दोस्तों आज का हमारा पहला टॉपिक रहेगा विश्व बैंक। ठीक है, विश्व बैंक के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? ये है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। इसकी स्थापना हुई 1944 में। वर्तमान सदस्यों की बात करें तो आईबीआरडी में एक सौ नवासी और आईडीए में एक सौ चौहत्तर देश हैं। आईबीआरडी, आईडीए, मीगा, इक्सिड, इन सब के बारे में आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। अभी इतना जानिए कि आईबीआरडी एक सौ नवासी और आईडीए जो हैं एक सौ चौहत्तर देश सदस्य हैं। वर्तमान अध्यक्ष बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारतीय मूल के हैं, ये हैं अजय बंगा, जो कि विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष हैं। अब प्रबंध निदेशक और मुख्य मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन है? ये हैं अंशुला कांत। अगर भारत के सिनेरियो में देखें तो भारत देखिए संयुक्त राष्ट्र का एक संस्थापक सदस्य है। ठीक है, ये 26 जून 1945 को 50 अन्य देशों के साथ संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर भारत ने हस्ताक्षर किया था। फिर भारत जो है ये विश्व व्यापार संगठन का 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से संस्थापक सदस्य है और जीएटीटी यानी जिसको हम लोग गैट भी बोलते हैं, इसका 8 जुलाई 1948 से सदस्य है भारत। ठीक है, ये तो भारत के बारे में आपने जान लिया, बेसिक चीज़ें जान ली। अब चलिए वर्ल्ड बैंक के बारे में जान लेते हैं कि वर्ल्ड बैंक क्या है। ये देखिए, ये जो है ये विश्व बैंक, ये एक विस्तारित समूह है जिसमें पांच अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं। ठीक है, जिसमें अब चलिए वो पांचों हैं कौन कौन से। सबसे तो पहले है पहले है आईबीआरडी, ठीक है, ये है, और दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ आईडीए, तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी, फिर बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी जिसको मीगा कहते हैं, और निवेश विवादों से निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र जिसको इक्सिड कहते हैं। तो ये जो हैं ये पांचों मिलकर के विश्व बैंक का निर्माण करते हैं, जिसमें IBRD, IDA, IF, IFC, MIGA और इक्सिड। ठीक है, फिर चलिए शुरुआत से देखते हैं कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई। तो देखिए 1944 में हुआ था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जब हुआ था तभी ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसको आईएमएफ कहा जाता है, इसकी स्थापना एक साथ की गई। अब जो हमने पांच उसमें जो समूह बताए थे, जिसमें सबसे पहले था आईबीआरडी, ये क्या करता है? ये ऋण देता है, क्रेडिट और अनुदान प्रदान करता है आईबीआरडी। आईडीए जो है ये कम आय वाले देशों को कम या फिर बिना ब्याज वाले ऋण प्रदान करता है। वहीं आईएफसी जो है ये कंपनियों और सरकारों को निवेश, सलाह और परिसंपत्ति प्रबंधन प्रदान करता है। मीगा यानी एमआईजीए ये युद्ध जैसे राजनीतिक जोखिम के खिलाफ उधारदाताओं और निवेशकों का बीमा करती है। और लास्ट में है इक्सिड, ये क्या करता है? ये निवेशकों और देशों के बीच निवेश विवादों का निपटारा करता है। इसके कार्य देखिए पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो बस कीवर्ड से याद कर लीजिएगा कि आईबीआरडी क्या हुआ, अनुदान हो गया। आईडीए क्या हो गया, ये ब्याज देता है।
आईएफसी क्या है? ये निवेश सलाह परिसंपत्ति प्रबंधन हो गया। मीगा जो है ये राजनीतिक जोखिम में ये काम करता है और इक्सिट क्या है? ये निवेश विवादों का निपटारा करता है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, विश्व बैंक क्या है कि एक ऐसा संगठन है जो विकासशील देशों को उनकी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने और गरीबी से निपटने में आ, मदद के लिए धन, सलाह और अनुसंधान प्रदान करता है। अब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन मैं बताने जा रही हूँ कि पांच ऐसे देश हैं जो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देश जो विश्व बैंक के सदस्य नहीं हैं। संयुक्त राष्ट्र के बारे में हम आगे पढ़ेंगे तो तो ये देश जो संयुक्त राष्ट्र के तो सदस्य हैं लेकिन विश्व बैंक के सदस्य नहीं हैं। वो कौन-कौन से हैं? अंडोरा है, क्यूबा, लिस्टेस्टीन, मोनाको और उत्तर कोरिया। अब वहीं इसका उल्टा कोसोवो जो है ये संयुक्त राष्ट्र का सदस्य नहीं है लेकिन आईएमएफ और विश्व बैंक, विश्व बैंक समूह का सदस्य है। ठीक है, जिसमें आईबीआरडी और आईडीए आपको पता है कि विश्व बैंक समूह में शामिल हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट विश्व बैंक के बारे में। अब अगला हमारा इम्पॉर्टेंट समूह है संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र के बारे में देखते हैं तो इसकी स्थापना जो है ये 24 अक्टूबर 1945 में सैन फ्रांसिस्को यूनाइटेड स्टेट में हुई। इसका मुख्यालय भी न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है। इसमें कुल एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं और इसके महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस जो कि पुर्तगाली हैं। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जो नाम है ये संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा दिया गया था। ठीक, तो फिर चलिए इसी में देखते हैं कि देखिए संयुक्त राष्ट्र के जो हैं वो छह मुख्य अंग हैं। संयुक्त राष्ट्र के छह मुख्य अंग हैं। सबसे पहले है संयुक्त राष्ट्र महासभा, फिर है सुरक्षा परिषद, फिर संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय। ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, आपको एक कोई डिफरेंट ऑप्शन दे देगा और आपसे पूछेगा कि कौन सा इसमें संयुक्त राष्ट्र के सदस्य हैं या नहीं हैं। ठीक है, मुख्य अंग हैं अथवा नहीं हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। इसमें देखिए सब जो है एक सुरक्षा परिषद अलग दिख रहा है आपको और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय अलग दिख रहा है, बाकी सब तो संयुक्त राष्ट्र है, नाम से पहचान जाएंगे। ठीक है, तो फिर अगला आपका इंपॉर्टेंट है आईएलओ यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। तो इसकी स्थापना 1919 में हुई। इसका मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। ठीक है, इसमें कुल एक सौ सत्तासी सदस्य देश हैं और इसके वर्तमान महानिदेशक हैं गिलबर्ट एफ होंगबो। ठीक है, टोगो के। आईएलओ जो है ये एक संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। अब आगे बढ़ते हैं इंडिया के सिनेरियो में, भारत के सिनेरियो में देख लेते हैं कि भारत जो है ये अट्ठारह अट्ठाईस जून 1919 से आईएलओ का संस्थापक सदस्य रहा है। 1922 में भारत आईएलओ गवर्निंग बॉडी का स्थायी सदस्य बन गया। फिर 1928 में आईएलओ भारत जो है ये आईएलओ कार्यालय नई दिल्ली में स्थापित किया गया। ठीक है, आईएलओ कार्यालय दिल्ली में कब स्थापित किया गया? 1928 में। तो ये तो रहा आईएलओ के बारे में।
फिर है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जिसको कहते हैं सार्क। तो देखिए इसकी स्थापना की गई 8 दिसंबर 1985 को ढाका बांग्लादेश में। इसका मुख्यालय है काठमांडू नेपाल। ठीक है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू नेपाल में। इसके सदस्य देशों की बात करें तो 8 सदस्य देश हैं, जिसमें हमारे सारे पड़ोसी भारत है, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, ठीक है, बांग्लादेश, पाकिस्तान, उसके अलावा अफगानिस्तान और मालदीव। ठीक है, मालदीव में ही मिस्टेक होती है सबको। तो इसमें देखिए सार्क के 8 सदस्य देख लिए आपने। महासचिव कौन है? ये है राजदूत गोलाम सरवर, जो कि बांग्लादेशी हैं। ठीक है, अब देखिए जो राजदूत गोलाम सरवर हैं ये सार्क के 15वें महासचिव और बांग्लादेश सरकार के तीसरे महासचिव हैं। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा है देखिए साफ्टा समझौता। साफ्टा समझौता, इस समझौते पे 6 जनवरी 2004 को इस्लामाबाद पाकिस्तान में आयोजित 12वें सार्क शिखर सम्मेलन के दौरान हस्ताक्षर किया गया था और ये समझौता 1 जनवरी 2006 को लागू हुआ। तो इसे बेसिकली यही याद करना है आपको कि सार्क से रिलेटेड है साफ्टा समझौता। ठीक है, अब सार्क की स्थापना ये 7 देशों अर्थात बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका द्वारा इसके मूल सदस्यों के रूप में की गई थी। फिर 2006 में ढाका में आयोजित 13वें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान को शामिल किए जाने के बाद अब इसमें 8 सदस्य हैं। ठीक है, सब पहले से थे, अफगानिस्तान 2008-6 में आया। फिर आगे है सार्क चार्टर दिवस हर साल 8 दिसंबर को मनाया जाता है और इसी दिन 1985 में ढाका में समूह के पहले समूह के पहले शिखर सम्मेलन के दौरान सार्क चार्टर को अपनाया गया था। अब सार्क के प्रथम महासचिव की बात करें दिवंगत, ये हैं अबुल हसन, जो कि बांग्लादेश के थे। और अब तक 18 सार्क सम्मेलन जो है ये आयोजित किए जा चुके हैं, जिसमें भारत ने 3 की मेजबानी की है, जिसमें ये था दूसरा वाला सम्मेलन जो कि नवंबर में हुआ, नवंबर 1986 में हुआ था बेंगलोर में। ठीक है, आठवां ये हुआ था 1995 में नई दिल्ली में, और चौदहवां जो है ये भी नई दिल्ली में हुआ था 2007 में। तो कुल मिला के भारत ने 3 बार मेजबानी की है सार्क शिखर सम्मेलनों की। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा कि India Brazil South Africa dialogue forum, that is I B S A. ठीक है, इप्सा पढ़ते हैं इसको। इसकी स्थापना हुई जून 2003 में। इसमें 3 सदस्य देश हैं, नाम से पता चलेगा, भारत है, ब्राज़ील है और साउथ अफ्रीका है। ठीक है, तो इप्सा जो है ये दक्षिण दक्षिण सहयोग और आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए भारत, ब्राज़ील और अफ्रीका के बीच एक त्रिपक्षीय विकासात्मक पहल है। ठीक है, इसके बारे में और अब देखिए और देखिए कि अब तक 5 IBSA नेतृत्व शिखर सम्मेलन आयोजित किए जा चुके हैं और पांचवा जो इप्सा शिखर सम्मेलन था ये 18 अक्टूबर 2011 को प्रिटोरिया में आयोजित किया गया था। ठीक है, और भारत 2021 में जन जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र, ठीक है, इस विषय के तहत इप्सा का अध्यक्ष था।
आगे है ब्राज़ील ने 2 मार्च 2023 को भारत, ब्राज़ील, दक्षिण अफ्रीका संवाद मंच इप्सा की रोटेटिंग प्रेसिडेंसी ग्रहण की थी। ठीक है, तो ब्राज़ील ने इसकी प्रेसिडेंसी ग्रहण की 2023 में और तीन लोकतांत्रिक बहुजातीय और बहुसांस्कृतिक देशों को शामिल करते हुए इस समूह ने 2023 में 20 साल अपने पूरे कर लिए। ठीक है, इसमें देखिए ब्राज़ीलियाई प्रेसिडेंसी इप्सा फंड के माध्यम से अपने तीन स्तंभों में इप्सा को मजबूत करने की कोशिश करेगा। राजनीतिक समन्वय है, त्रिपक्षीय सहयोग है और अन्य विकासशील देशों के साथ सहयोग है। ठीक है, तो ये थी कुछ जानकारी इप्सा के बारे में। अब देखते हैं आईसीसी। आईसीसी मतलब अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय। इसकी स्थापना की गई 1 जुलाई 2002 को रोम इटली में। इसका मुख्यालय है हेग नीदरलैंड। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय, इसका मुख्यालय है हेग नीदरलैंड में। वर्तमान में 123 इसमें सदस्य हैं। अध्यक्ष हैं इसके पियोत्र होफमांस्की जो कि पोलैंड के हैं। और आईसीसी ने 1 जुलाई 2002 को रोम की प्रतिमा के लागू होने पर परिचालन शुरू किया था। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा नहीं है। फिर अगला इंपॉर्टेंट है हमारा डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना की गई 7 अप्रैल 1948 को। मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और एक सौ चौरानवे इसके सदस्य हैं। इसके वर्तमान महानिदेशक की बात करें तो ये हैं डॉक्टर टेड्रोस अदनोम घेब्रेसियस जो कि इथियोपिया के हैं। अब छह क्षेत्रों में एक सौ चौरानवे सदस्य देशों और 150 से अधिक स्थानों पर जमीनी स्तर पर काम करते हुए डब्ल्यू एच ओ की टीम जो है हर किसी भी अच्छे स्वास्थ्य और कल्याण की क्षमता में सुधार लाने के लिए काम करती है। ठीक है, अब आगे आगे है विश्व व्यापार संगठन दैट इज डब्ल्यू टी ओ. इसकी स्थापना हुई 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। इसका भी हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड। वर्तमान में इसमें एक सौ चौंसठ सदस्य हैं और एक सौ चौंसठवां देश कौन है? ये है अफगानिस्तान। लेटेस्ट वन जिसने डब्ल्यू एच ओ ज्वाइन किया है वो अफगानिस्तान है। अब इसके महानिदेशक हैं गोजी ओकोंजो इवेला। इवेला ही बस याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पहली महिला और पद पाने वाली पहली अफ्रीकी हैं। ठीक है, नाइजीरियाई इवेला जो हैं ये डब्ल्यू टी टी ओ की सातवीं महानिदेशक हैं। ठीक है, इस ईरान अल्जीरिया इसमें शामिल नहीं है। 1948 में ये जी ए टी टी था और डब्ल्यू टी ओ की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में मराकेश समझौते के बाद हुई है। इसने जी ए टी टी को स्थानांतरित किया है। ठीक है, तो याद रखिएगा मराकेश समझौता एग्जाम में पूछता है, मराकेश समझौता किससे रिलेटेड है? ये है डब्ल्यू टी ओ से। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं।
अगला है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, दैट इज़ वीपो। वीपो की अगर बात करें तो इसका, इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ सड़सठ में, मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड, सदस्य देश इसमें एक सौ तिरानवे हैं और इसका महानिदेशक कौन है? ये है डैरेन टैंग, सिंगापुर। भारत को वीपो की सदस्यता मिली थी 1975 में, ठीक है। इसका गठन हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में। रचनात्मक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना और विश्व में बौद्धिक संपदा संरक्षण को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य है, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा एक और फैक्ट है कि हर साल 26 अप्रैल को 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अब है बिम्स्टेक, जिसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को, इसका मुख्यालय है ढाका बांग्लादेश। इसके सदस्य देशों में सात हैं, बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। याद रखिएगा कि इसमें पाकिस्तान नहीं है। महासचिव हैं इसके इंद्रमणि पांडे, भारत के, बहुत ही इम्पॉर्टेंट। देखिए, और ये बिम्स्टेक जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे एग्जाम में सवाल भी आते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। पहला जो बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन ये बैंकॉक थाईलैंड में हुआ था इक्कीस इक्कीस जुलाई 2004 में। दूसरा बिम्स्टेक सम्मेलन नई दिल्ली भारत में हुआ, इंपॉर्टेंट है, तेरह नवंबर 2008 में। तीसरा जो है नायपीताओ म्यांमार में चार नवं चार मार्च 2014। फिर है चौथा जो है ये काठमांडू नेपाल तीस इकतीस अगस्त 2018। पांचवा कोलंबो श्रीलंका तीस मार्च 2022। मोदी जी ने पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन में वर्चुअल माध्यम से भाग लिया है और ये जो पांचवा बिम्स्टेक है ये श्रीलंका द्वारा होस्ट किया गया। 2022 बिम्स्टेक की स्थापना के 25 वर्ष को ये चिन्हित करता है, जिसकी थीम है एक लचीला क्षेत्र की ओर समृद्ध अर्थव्यवस्थाएं स्वस्थ लोग, ठीक है। फिर है बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी। बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय संगठन है जिसमें बंगाल की खाड़ी क्षेत्र क्षेत्र के आसपास के सात सदस्य देश शामिल हैं, ठीक है। इसको बैंकॉक घोषणा के माध्यम से 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को ये अस्तित्व में आया था। बिम्स्टेक याद रखिएगा, बिम्स्टेक जो है बैंकॉक घोषणा, और इसका स्थायी सचिवालय ढाका में सितंबर 2014 से कार्यरत है। फिर आगे बढ़ते हैं खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ, जिसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को, मुख्यालय इसका है रोम इटली में। सदस्य देशों की बात करें तो एक सौ चौरानवे सदस्य राष्ट्र, एक सदस्य संगठन और दो सहयोगी सदस्य हैं। महानिदेशक हैं इसके चीन के कू डांग्यू, ठीक है। फिर ये विशेष एजेंसी है जो भुखमरी से बचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का नेतृत्व करती है, एफ ए ओ की बात कर रहे हैं। और 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। फिर है डब्ल्यू टी ओ यानी विश्व पर्यटन संगठन, तो इसकी स्थापना की गई 1 नवंबर 1975 को, मुख्यालय इसका मैड्रिड स्पेन है। महासचिव हैं इसके जुराब पोलोलिकास्विली और सदस्य देश हैं 160।
फिर है एपेक की बात करें, इंपॉर्टेंट है, यानी एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। स्थापना उन्नीस सौ नवासी में, सचिवालय है इसका सिंगापुर में। सदस्य देशों की बात करें तो ये 21 हैं और कार्यकारी निदेशक हैं इसके डॉक्टर रेबेका फातिमा इस्टा मारिया। फिर आगे बढ़ें तो भारत देखिए ये एपेक का सदस्य नहीं है। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग या एपेक या एपेक ये व्यापार और निवेश, आर्थिक विकास और क्षेत्रीय सहयोग को सुविधाजनक बनाने के लिए एशिया प्रशांत में अग्रणी मंच है। फिर अगला इंपॉर्टेंट है आपका यूनेस्को। यूनेस्को मतलब संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, जिसकी स्थापना की गई 1945 में। मुख्यालय है इसका पेरिस, फ्रांस में। इसमें एक सौ चौरानवे सदस्य हैं और 12 सहयोगी सदस्य हैं। निदेशक हैं इसके ऑड्रे अजोले। ऑड्रे अजोले फ्रांस को यूनेस्को के महानिदेशक के पद पर फिर से चुना गया है। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा और देखिए कि भारत जो है यूनेस्को की स्थापना के बाद 1946 से संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी का सदस्य रहा है। ठीक है, फिर आता है ओपेक। ओपेक मतलब पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, जिसकी स्थापना की गई 1960 में। मुख्यालय है इसका वियना, ऑस्ट्रिया। संस्थापक सदस्यों की अगर बात करें तो ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला। वर्तमान में इसमें देखिए 12 सदस्य हैं, इनका नाम सुन लीजिए। Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab, Venezuela, Libya, संयुक्त अरब अमीरात, Algeria, Nigeria, Gabon, Equatorial Guinea और कांगो। और सबसे नया सदस्य कौन सा है, यानी बारहवां, ये है कांगो, जिसने 2018 में ओपेक को ज्वाइन किया था। फिर है अंगोला ने 1 जनवरी 2024 को अपनी सदस्यता वापस ले ली है और ओपेक के महासचिव कौन है, ये हैं हैथम अल घैस। आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में ओपेक से किस देश ने अपनी सदस्यता वापस ली है, तो वो है अंगोला। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट है आपका आईएमएफ। आईएमएफ की अगर बात करें तो ये 1944 में बना और 27 दिसंबर 1945 में शुरुआत हुई। मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी। सदस्य देशों में 190 है और 190वां देश है अंडोरा। ठीक है, महानिदेशक हैं इसकी क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, मुख्य अर्थशास्त्री पीरे ओलिवियर गौरिचंस। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को ब्रेटन वुड्स ट्विंस के रूप में माना जाता है। ठीक है, पहले भी हम पढ़े कि जब ब्रेटन वुड्स ये आया था तभी वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी। वर्ल्ड बैंक के साथ साथ इसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की भी स्थापना की गई थी और भारत जो है इसका संस्थापक सदस्य है। इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ जो है, इनकी जगह फ्रांस में जन्मे कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बर्कले के अर्थशास्त्री पीरे ओलिवियर गौरीचंस को अगला मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है। तो अभी जो ये गौरीचंस हैं मुख्य अर्थशास्त्री, इनसे पहले भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ थी। ठीक है, गीता गोपीनाथ देखिए इन्होंने 21 फरवरी 2022 से आईएमएफ के पहले उप प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य किया है। उन्होंने पहले 2019 और 2022 के बीच आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में कार्य किया था। ठीक, आगे है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में, मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रिया में। सदस्य देखें, कुल सदस्यता है एक सौ अठहत्तर और भारत भी इसका सदस्य है। एक सौ अठहत्तरवां सदस्य है काबो वर्डे, गिनी the Gambia. महानिदेशक हैं राफेल मारियानो ग्रासी जो कि अर्जेंटीना से हैं। ठीक, फिर अगला आता है एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसकी अगर बात करें तो इसकी स्थापना की गई उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ में। मुख्यालय इसका मनीला फिलीपींस में है। सदस्य इसमें है अड़सठ और नया सबसे नवीनतम सदस्य है न्यू। इसके अध्यक्ष हैं मसत्सुगु अस्कावा जो कि जापान के हैं। भारत जो है एडीबी का संस्थापक सदस्य है और बैंक का चौथा सबसे बड़ा शेयर धारक है। ठीक है, एडीबी के शेयर धारकों में भारत की अगर रैंक पूछी जाए तो भारत उसमें चौथे नंबर पे है। और उन्नीस सौ छाछठ में अपनी स्थापना के समय इकतीस देशों सदस्यों में एडीबी बढ़कर अड़सठ सदस्यों तक पहुंच गया है, जिसमें उनचास एशिया के और प्रशांत क्षेत्र के भीतर और उन्नीस जो हैं ये बाहर से हैं। फिर आगे आता है आरसीईपी यानी क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी, जिसमें सदस्य देश हैं पंद्रह, आसियान प्लस फाइव, जिसमें ये देखिए Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इनके अलावा ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, दक्षिण कोरिया और न्यूजीलैंड। आरसीईपी औपचारिक रूप से 2012 आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान शुरू किया गया था। इस संधि पर हस्ताक्षर औपचारिक रूप से 15 नवंबर 2020 को वियतनाम द्वारा आयोजित आभासी आसियान शिखर सम्मेलन में किए गए थे। ठीक है, इसके बारे में देखिए और इम्पॉर्टेंट है कि आरसीईपी 1 जनवरी 2022 को 10 देशों Australia, New Zealand, Brunei Darussalam, Cambodia, चीन, जापान, लाओस, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम के लिए ऑस्ट्रेलिया के साथ एक मूल पार्टी के रूप में लागू हुआ। ठीक है, और आरसीईपी कोरिया गणराज्य के लिए 1 फरवरी 2022 और मलेशिया के लिए 18 मार्च 2022 को लागू हुआ। ठीक है, तो इतना देखिए इसमें सबके सारे देशों की डेट अलग अलग है, तो इतना ये पूछेगा नहीं कि कब आया था। आगे है आईओएम यानी international organisation for migration, स्थापना हुई उन्नीस सौ इक्यावन में, मुख्यालय है इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में। सदस्य देश देखिए 175 हैं और 8 इसके पर्यवेक्षक देश हैं और भारत भी इसका सदस्य है। अगर इसके महानिदेशक की बात करें तो ये हैं एम ई पोप, और सुश्री एम ई पोप जो है 70 वर्ष से अधिक पुराने इतिहास में इस महत्वपूर्ण संग-, संगठन का नेतृत्व करने वाली पहली महिला हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है। तो याद रखिएगा आईओएम में पोप।
अगला आता है इंटरपोल, जो कि बहुत ज़रूरी, यानी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, जिसकी स्थापना की गई 1923 में। ठीक है, मुख्यालय इसका है लियोन फ्रांस में। सदस्य देश देखिए एक सौ छियानवे हैं और एक सौ छियानवेवां सदस्य है पलाऊ। भारत जो है ये इसके सबसे पुराने सदस्यों में से एक है और यह उन्नीस सौ उनचास में उनचास में इंटरपोल में शामिल हुआ था भारत। फिर आगे बढ़ते हैं, अध्यक्ष है इसके अहमद नसर अल राइसी, महासचिव हैं जर्गेन स्टॉक और ये दुनिया का सबसे बड़ा पुलिस संगठन है। आगे बढ़ते हैं ए बी यू यानी एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन, जिसकी स्थापना 1964 में हुई। सदस्य देश में देखिए पैंसठ देशों में 246 सदस्य आठ क्षेत्रों को कवर करते हैं। प्रशांत एशिया, दक्षिण पूर्व, उत्तर दक्षिण मध्य, मध्य पूर्वी, उत्तरी अफ्रीका और उत्तरी अमेरिका। ठीक है, सचिवालय है इसका मलेशिया में कुआलालंपुर में। इसके संस्थान में भारत के ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन इसमें शामिल हैं। ठीक है, अब बात बारी आती है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो कि है एस सी ओ यानी शंघाई सहयोग संगठन, जिसकी स्थापना की गई 15 जून 2001 को चीन में। मुख्यालय है इसका बीजिंग चीन में। महासचिव है झांग मिंग। ठीक है, एस सी ओ के देखिए 9 स्थायी सदस्य हैं जिसमें भारत भी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट। इसके अलावा कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, तजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान, ईरान। एस सी ओ के 23वें शिखर सम्मेलन जो कि 4 जुलाई 2023 को हुआ था, इसके दौरान ईरान आधिकारिक तौर पर नौवें सदस्य के रूप में एस सी ओ में शामिल हो गया था। तो नौवां सदस्य कौन है? ये है ईरान। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। जून 2017 में ये भारत और पाकिस्तान इसके जो पूर्ण सदस्य बने थे। शंघाई एक फाइव, शंघाई फाइव जो था ये एक आपसी सुरक्षा समझौता उन्नीस सौ छियानवे में चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और तजिकिस्तान के बीच में हुआ था। बाद में इसको भारत पाकिस्तान ने भी ज्वाइन कर लिया। फिर उसके बाद अभी ये लेटेस्ट वन ईरान भी इसमें ज्वाइन हो गया। फिर <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगला इंपॉर्टेंट है ईयू यानी यूरोपियन यूनियन। तो इसमें देखिए 27 सदस्य देश हैं, जिन ये 27 सदस्य राज्यों का एक राजनीतिक और आर्थिक संघ है जो कि मुख्य रूप से यूरोप में है। यूरोजोन जो है ये 1999 में स्थापित एक मौद्रिक संघ है जो 2002 में पूरी तरह से लागू हुआ था। ये 19 यूरोपीय संघ, संघ के सदस्य राज्यों से बना हुआ है जो कि यूरो मुद्रा का प्रयोग करते हैं। ठीक है, यूरोजोन। और 2020 में यूनाइटेड किंगडम ईयू छोड़ने वाला एकमात्र सदस्य राज्य बन गया है। तो यूनाइटेड किंगडम ने 2020 में ईयू को छोड़ दिया है। फिर यूरोपीय संघ की उत्पत्ति कैसे हुई? ये यूरोपीय कोयला और इस्पात समुदाय और यूरोपीय आर्थिक समुदाय से हुई है, जिसको क्रमशः उन्नीस सौ इक्यावन में पेरिस संधि और उन्नीस सौ सत्तावन की रोम की संधि द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है, और मॉस्ट्रिच की अगर बात करें, मॉस्ट्रिच संधि जो है ये यूरोपीय संघ की नींव संधि है। ठीक है, अब अगला आता है आपका एसएम यानी एशिया यूरोप बैठक। स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में सदस्य देशों में बात करें <coughs> सॉरी सदस्य देशों में बात करें तो इक्यावन देश हैं, दो संगठन हैं, बाईस एशियाई सदस्य हैं, ठीक है, इकतीस यूरोपीय सदस्य हैं। तो इतना जिसमें रहता है ना वो नहीं पूछता एग्जाम में, बस इतना जान जाइए कि एसएम में भारत इसका सदस्य है, ठीक। अब अगला आता है क्षेत्रीय सहयोग के लिए हिंद महासागर रिम एसोसिएशन, जिसकी स्थापना की गई सात मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को। मुख्यालय है इसका एबेन मॉरिशस में। सदस्य देशों की बात करें तो तेईस हैं जिसमें भारत शामिल है, ठीक है। ये भारत इसका संस्थापक सदस्यों में से एक है। महासचिव इसके हैं एम्बेसडर सलमान अल फरीजी फरीसी। फ्रांस जो है इसका तेईसवां सदस्य बना था, तो लेटेस्ट वन रिम एसोसिएशन को ज्वाइन करने वाला बना है फ्रांस, ठीक। और इसमें औपचारिक रूप से उन्नीस सौ सत्तानवे को मॉरिशस में पहली मंत्री स्तरीय बैठक में इसको लॉन्च किया गया था। तो ये तो रिम एसोसिएशन के बारे में आपने देख लिया। अगला इंपॉर्टेंट है आपका जी ट्वेंटी, ठीक है। जी ट्वेंटी देखिए, इसकी स्थापना की गई छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को। ग्रुप ऑफ ट्वेंटी बोलते हैं इसको, जिसमें उन्नीस देश, ठीक है, उन्नीस देश हैं और साथ में यूरोपीय संघ है अभी दो हज़ार तेईस तक। और उन्नीस देश और यूरोपीय संघ और अफ्रीकी संघ, सॉरी, और ये देशों के नाम आप देख लीजिएगा। ये जो जी ट्वेंटी सदस्य, ये वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का लगभग पचासी प्रतिशत, वैश्विक व्यापार का पचहत्तर से भी अधिक प्रतिशत और जनसंख्या का लगभग दो तिहाई का प्रतिनिधित्व करते हैं जी ट्वेंटी सदस्य, ठीक है। अफ्रीकी संघ एयू 9 सितंबर 2023 को नई दिल्ली के भारत मंडपम में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के दौरान जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बना था, ठीक है, एयू भी, अफ्रीकी संघ। फिर है वैश्विक वित्तीय संगठन संकट के प्रति समन्वित प्रक्रिया विकसित करने के लिए नवंबर 2008 में अमेरिकी राष्ट्रपति के द्वारा वाशिंगटन में पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है इसकी मेजबानी की गई थी। तो ये तो रहा जी ट्वेंटी के बारे में। आगे कुछ और हैं छोटे छोटे, इनको भी देखिए। सबसे फिर है दक्षिण एशिया उप आर्थिक सहयोग स्थापना 2001 में, मुख्यालय है इसका मनीला फिलीपींस में। सदस्य देश हैं सात, जिसमें भारत शामिल है तो इसलिए इम्पोर्टेंट होता है। बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, म्यांमार, नेपाल और श्रीलंका, ठीक है। फिर आता है OECD यानी आर्थिक सहयोग विकास संगठन, जिसकी स्थापना सितंबर 1961 में, मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। महासचिव हैं इसके माथियास कॉर्मन, ठीक है। सदस्य देशों की बात करें तो इसमें अड़तीस सदस्य हैं और कोस्टा रिका इसको ज्वाइन करने वाला सबसे लेटेस्ट है, यानी अड़तीसवां सदस्य है।
भारत देखिए इसका सदस्य नहीं है, ये आपके लिए काम की चीज़ है कि भारत OECD का सदस्य नहीं है। फिर आता है रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति यानी आईसीआरसी, जिसकी स्थापना अठारह में, मुख्यालय जो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष इसकी मिजार्जा स्पोलजॉरिक एगर हैं, महानिदेशक हैं रॉबर्ट मार्दिनी, संस्थापक हैं हेनरी डुनेंट। अगला है अफ्रीकी विकास बैंक, ठीक है, स्थापना 10 सितंबर 1964, मुख्यालय है आबिदजान आइवरी कोस्ट, अध्यक्ष डॉक्टर अंकिवुमी अयोदेजी अदेसिना, सदस्य देश हैं इक्यासी, जिसमें चौवन क्षेत्रीय सदस्य देश हैं और 27 गैर क्षेत्रीय सदस्य देश हैं। भारत जो है ये अफ्रीकी विकास बैंक की सदस्यता में उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। अगला है विश्व खाद्य कार्यक्रम यानी डब्ल्यू ई एफ, स्थापना 1961 में, मुख्यालय है रोम इटली में, कार्यकारी निदेशक डेविड बीसले हैं और ये 120 से अधिक देशों में काम करता है। आगे बढ़ते हैं, रासायनिक हथियारों के पर प्रतिबंध के लिए संगठन ओ पी सी डब्ल्यू, स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे, मुख्यालय है हेग नीदरलैंड। सदस्य देशों में बात करें तो एक सौ तिरानवे हैं, जिसमें भारत शामिल है। रासायनिक हथियारों पर प्रतिबंध के लिए वाले में भारत शामिल है और महानिदेशक हैं इसके डॉक्टर फर्नांडो एरियस। फिर है विश्व वन्य जीव कोष यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, स्थापना की गई 1961 में, मुख्यालय है ग्लैंड स्विट्जरलैंड, अध्यक्ष हैं इसके आदिल नाजम, महानिदेशक हैं क्रिस्टिन सुजित और सीईओ हैं कार्टर रॉबर्ट्स। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा संरक्षण संगठन है। फिर कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष I F A D, इसकी स्थापना दिसंबर 1977, मुख्यालय रोम इटली है और अध्यक्ष हैं अल्वारो लारियो। अब एम अमनेस्टी इंटरनेशनल देख लेते हैं, ये भी देखिए अब छोटी छो, छोटा छोटा देख लेंगे। एमनेस्टी इंटरनेशनल स्थापना 1961 में, मुख्यालय है लंदन यूके, महासचिव है एग्नेस कैलामार्ड और संस्थापक हैं पीटर बेनेंसन। ठीक है, अब आगे है एशिया सहयोग वार्ता। तो एशिया सहयोग वार्ता देखिए, इसकी स्थापना 18 जून 2002, सचिवालय कुवैत शहर में है, महासचिव हैं डॉक्टर पोर्नचाई दान विवथाना और वर्तमान में ये एसीडी में कुल 35 सदस्य हैं। इसमें देखिए भारत शामिल है, इसलिए बताया जा रहा है कि एशिया सहयोग वार्ता में भारत शामिल है। चलिए अगला है विश्व आर्थिक मंच, जिसकी स्थापना की गई जनवरी 1971 में, मुख्यालय है कोनोगनी स्विट्जरलैंड में, संस्थापक और कार्यकारी चेयरमैन हैं क्लास स्वाब, अध्यक्ष हैं इसके बॉर्जे ब्रेंडे।
डब्ल्यू डब्ल्यू ई एफ के द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट है वैश्विक नमूना, वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट, यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट और वैश्विक विश्व जोखिम रिपोर्ट। ठीक है, ये सब जो है ये डब्ल्यू ई एफ जो है इसको निकालता है ये सारी रिपोर्ट्स। अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करें तो 1945 में स्थापना की गई, मुख्यालय है हेग नीदरलैंड में, अध्यक्ष हैं जॉन ई डोंग डोंग्यू संयुक्त राज्य अमेरिका के, एक सौ तिरानवे सदस्य हैं और किरिल गिवार्गियस ये जो रूस के इसके उपाध्यक्ष हैं। आगे है यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन, स्थापना 1 जनवरी 2015, प्रशासनिक केंद्र इसका देखिए मॉस्को रूस में है। सदस्य देशों की बात करें तो पांच हैं, आर्मेनिया गणराज्य, बेलारूस गणराज्य, कजाकिस्तान, किर्गिज किर्गिज और रूसी संघ। ठीक है, आगे आता है ऑस्ट्रेलिया समूह, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भारत शामिल है, जिसकी स्थापना 1985 में हुई, सदस्य हैं इसमें तिरालीस और उन्नीस जनवरी 2018 को भारत भारत जो है औपचारिक रूप से ऑस्ट्रेलिया समूह का तिरालीसवां सदस्य बन गया था। इंपॉर्टेंट है, लेटेस्ट वन इंडिया ही है इसका सदस्य तिरालीसवां। ये एक अनौपचारिक संगठन है जिसका उद्देश्य है रासायनिक और जैविक हथियारों के प्रसार के जोखिम को कम करना, इसके लिए राष्ट्रीय नियंत्रण निर्यात नियंत्रण कानूनों का समन्वय करना। ठीक है, आगे बढ़ें, आगे है एम टी सी आर यानी मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था, जिसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ सत्तासी में। सदस्य देश हैं इसके 35, जिसमें 2016 में भारत भी शामिल हो गया। ठीक है, अब देखिए इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में जी सेवन देश यानी Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा की गई थी। इसमें बताया गया है कि एम टी सी आर में कम से कम 300 किलोमीटर की रेंज में कम से कम 500 किलोग्राम का पेलोड ले जाने में सक्षम मिसाइलों और यू ए ई के हस्तांतरण पर नज़र रखता है ये। ठीक है, अब अगला मोस्ट इम्पॉर्टेंट है एन एस जी यानी परमाणु आपूर्ति आपूर्तिकर्ता समूह, जिसकी स्थापना हुई 1974 में। एन एस जी में देखिए भारत शामिल नहीं है और वही मिसाइल वाले में है भारत शामिल। सदस्य देश हैं 48 और इसकी जो 23-24 के लिए अध्यक्षता जो है वो ब्राज़ील करेगा। ठीक है, ये जो है ये परमाणु आपूर्तिकर्ता देशों का एक समूह है जो कि परमाणु निर्यात और परमाणु संबंधित निर्यात के लिए दिशा निर्देशों को दो सेटों के कार्यान्वयन के माध्यम से परमाणु हथियारों के अप्रसार में योगदान देना चाहता है। ठीक है, अब G seven most important. G seven क्या है? स्थापना 1975 में। सदस्य देशों की बात करें तो यूनाइटेड स्टेट है, Germany, Japan, United Kingdom, Canada, Italy और फ्रांस। ये एक अंतर सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना 1975 में हुई। ये शासन हो गया, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, ऊर्जा नीति, ऐसे इस पे चर्चा करने के लिए एक वार्षिक वार्षिक बैठक करता है। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे में रूस के इस समूह में शामिल होने के बाद कई वर्षों तक इसको जी एट के नाम से जाने लगा था, जाना जाने लगा था, ठीक है। बाद में क्या हुआ कि यूक्रेन के क्रीमिया क्षेत्र के सैन्य अधिग्रहण के बाद रूस को इस सदस्य रूप में इस समूह से निष्कासित किए जाने के बाद बाद में फिर से इसको जी सेवन कहा जाने लगा, ठीक है। अब देखिए, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका ने 1975 में छह देशों के समूह ग्रुप ऑफ सिक्स का गठन किया था। फिर 1976 में कनाडा को भी इस समूह में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और सभी जी सेवन राष्ट्रों की पहली बैठक संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा 1976 में प्यूर्टो रिको में आयोजित की गई। तो आपको मतलब ये क्रोनोलॉजी समझ में आ गई होगी कि पहले क्या था कि जी सेवन थे, सबसे पहले जी सिक्स थे, बाद में कनाडा ज्वाइन किया, जी सेवन हो गए, फिर रूस आया, फिर यूक्रेन वाला जब मैटर हुआ तो रूस को निष्कासित कर दिया गया, तो जी एट से फिर से जी सेवन हो गए, ठीक। अब इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक देखिए 1975 में जिहाद सऊदी अरब में इसका मुख्यालय है, सत्तावन देश हैं, भारत इसमें शामिल नहीं है और डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान अल जस्सर जो हैं इसके चेयरपर्सन हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला है बाल्टिक देश, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाल्टिक देश में देखिए आता है एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया। ये बाल्टिक राज्य जो है ये यूरोप के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में बाल्टिक सागर के पूर्वी किनारे पर एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया के के शामिल देश हैं, ये सब शामिल हैं इसमें। तो Baltic basically Estonia, Latvia, Lithuania याद किए रहिएगा। फिर आता है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक यानी ए आई आई बी, स्थापना जनवरी 2016 में, मुख्यालय है बीजिंग चीन में। सदस्य देशों की अगर बात करें तो कुल 109 हैं, जिसमें सैंतालीस क्षेत्रीय हैं, सैंतालीस गैर क्षेत्रीय हैं और संभावित 15 हैं, ठीक है। मिस्टर जिन लिक्कन जो हैं इसके अध्यक्ष हैं। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आईएसओ, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन, इससे भी सवाल पूछा जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापना, मुख्यालय है स्विट्जरलैंड। आईएसओ जो है 170 राष्ट्रीय मानक निकायों की सदस्यता के साथ एक स्वतंत्र और गैर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय राज्य है, ठीक है। फिर है अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी, जिसको अरेना कहते हैं, स्थापना की गई 2009 में, मुख्यालय है अबू धाबी यूएई में। इसकी सदस्यता में एक सौ अड़सठ देश और ईयू शामिल है। महानिदेशक हैं इसके फ्रांसिस्को ला कैमरा और उप महानिदेशक हैं गौरी सिंह। आईयूसीएन की अगर बात करें तो प्रकृति संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ, स्थापना 1948 में, मुख्यालय है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। इसके अध्यक्ष हैं रेजन अल खलीफा मुबारक यूएई के, याद रखिएगा आईयूसीएन मुबारक, और महानिदेशक हैं ग्रेथेल एगुइलियर।
इकोमोस की अगर बात की जाए तो ये है स्मारक और स्थल पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद। स्थापना 1965, मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में। राष्ट्रपति इसकी सुश्री टेरेसा पेट्रीसियो और महासचिव हैं जॉर्ज बुइसमैन नीदरलैंड के। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी, जिसकी स्थापना की गई 1909 में, मुख्यालय दुबई यूएई में है। सदस्य देशों की बात करें तो आईसीसी क्रिकेट के लिए वैश्विक शासी निकाय है जो कि 106 देशों का प्रतिनिधित्व करता है। अध्यक्ष हैं इसके ग्रेग बार्कले। पहली स्वतंत्र महिला निदेशक इंदिरा नूई आईसीसी के बारे में। फिर है the five eyes. The five eyes की बात की जाए तो ये खुफिया गठबंधन है जिसमें ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा, यूके, न्यूजीलैंड और अमेरिका ये शामिल हैं। ये यूके यूएस से समझौते के पक्षकार हैं। ये सिग्नल इंटर, इंट, सिग्नल इंटेलिजेंस में सहयोग के लिए एक बहुपक्षीय समझौता है। आर्कटिक काउंसिल, जिसकी स्थापना सितंबर उन्नीस सौ छियानवे में ओटावा घोषणा, ठीक है, ऐसे याद कर लीजिएगा, एक लिस्ट बना लीजिएगा, जैसे मराकेश मैंने बताया, ओटावा घोषणा हुई, ये सब किससे रिलेटेड है, एग्जाम में इस तरीके से सवाल आते हैं या फिर मिलाने को दे देता है, ठीक है। सचिवालय है इसका नॉर्वे, इसमें देखिए आठ सदस्य देश हैं, जिसमें है Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, रूस, स्वीडन और संयुक्त राज्य। भारत जो है 2013 से पर्यवेक्षक देश है आर्कटिक काउंसिल का। फिर आता है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है नाटो। नाटो क्या है? ये है उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, जिसकी स्थापना हुई 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। मुख्यालय है इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम में, जिसके महासचिव हैं जेन्स स्टोल्टेनबर्ग जो कि नॉर्वे के हैं और उप सचिव हैं मिर्सिया जियोना। सदस्य देश इसमें देखिए इकतीस हैं। फिनलैंड जो है ये 4 अप्रैल 2023 को नाटो का सबसे नया सदस्य बना है। इकतीसवां सदस्य कौन है नाटो का? ये फिनलैंड हो गया। और नॉर्थ मैसिडोनिया ये मार्च 2020 में नाटो का सदस्य बना था, तो तीसवें नंबर पे था नॉर्थ मैसिडोनिया, इकतीसवें नंबर पे है फिनलैंड। इसकी स्थापना की अगर बात कर ली जाए तो इसकी स्थापना हुई 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को यूरोप और उत्तरी अमेरिका के 12 देशों के द्वारा। संस्थापक देशों का नाम देख लीजिए, ये है Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, पुर्तगाल, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। भारत जो है ये नाटो का सदस्य नहीं है, ठीक। अब अगला इंपॉर्टेंट आता है जीसीसी, जिसको हम बोलते हैं खाड़ी सहयोग परिषद, जिसकी स्थापना हुई मई उन्नीस सौ इक्यासी में। मुख्यालय है इसका रियाद, सऊदी अरब में। महासचिव हैं इसके जासिम मोहम्मद अल बुदाइवी। सदस्य देशों में छह सदस्य हैं। सऊदी अरेबिया सारे गल्फ वाले, सऊदी सऊदी अरेबिया, बहरीन, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, कतर और कुवैत, ठीक है।
अब फारस की खाड़ी को घेरने वाले देश कौन कौन से? ये बहरीन है, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, Saudi अरब और संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, तो यही इसके छः सदस्य देश आपने देख लिए। अब अगला इंपॉर्टेंट हम लोग देखते हैं यूएनडीपी। यूएनडीपी की अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ छाछठ में, मुख्यालय है इसका न्यूयॉर्क में, एडमिनिस्ट्रेटर हैं इसके अचिम स्टीनर। और ये जो यूएनडीपी है ये लगभग 170 देशों और क्षेत्रों में काम करता है। यूएनडीपी उन्नीस सौ उनचास में बनाए गए संयुक्त राष्ट्र के तकनीकी सहायता के विस्तारित कार्यक्रम और उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित संयुक्त राष्ट्र विशेष कोष के ये विलय पर आधारित है। ठीक है, यूएनडीपी जैसा कि हम लोग जानते हैं कि उन्नीस सौ छाछठ में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्थापित किया गया था। यूएनडीपी के बारे में देख लिया। अब है आसियान, जो कि बहुत ज़रूरी है, आपके एग्जाम में तो पूछा जाता है, इससे बहुत बार बार सवाल पूछा जाता है। आसियान है दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र। इसकी स्थापना हुई 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक घोषणा के द्वारा। ठीक है, बैंकॉक घोषणा। सचिवालय है इसका जकार्ता इंडोनेशिया में। अब संस्थापक सदस्य कौन से हैं? ये है Indonesia, Philippines, Singapore, Malaysia, Thailand. ठीक है, इन्होंने आसियान घोषणा पर हस्ताक्षर किया था। और वर्तमान में है 10 सदस्य, जो कि हैं Brunei, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और कंबोडिया। कंबोडिया जो है ये उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका आसियान का दसवां सदस्य बना था। भारत जो है ये इसका सदस्य नहीं है आसियान का। इसके महासचिव का नाम देख लेते हैं तो है ये, ये फिर हैं डॉक्टर काओ किम हॉर्न, आसियान के महासचिव। Hashtag ASEAN youth 2022। ASEAN ने 2022 को आसियान युवा वर्ष के रूप में घोषित किया था। ठीक है, और 2022 का सम्मेलन कहाँ हुआ? ये हुआ था कंबोडिया में। आसियान भारत मुक्त व्यापार क्षेत्र यानी ए I F T A, ठीक है, ये 8 अक्टूबर 2003 को बाली इंडोनेशिया में हस्ताक्षर किए गए थे और अंतिम समझौता 2009 को हुआ था और 1 जनवरी 2010 को ये लागू हुआ था। इसीलिए आठ, 8 अगस्त जो है ये इसको आसियान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 8 अगस्त आसियान दिवस है। पीछे आपने पढ़ा था बौद्धिक संपदा दिवस, वो क्या था कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर है भारत के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट और कि उन्नीस सौ बानवे में आसियान के साथ सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर सचिव स्तर की बातचीत के रूप में, उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में डायलॉग पार्टनर के रूप में औपचारिक जुड़ाव शुरू किया भारत ने आसियान के साथ। अब अगला है एनडीबी। एनडीबी जो है यानी न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना हुई 2015 में। मुख्यालय है इसका शंघाई चीन। अध्यक्ष है इसके डिल्मा रोसेफ ब्राज़ील। इसके देखिए सदस्य देशों में 8 हैं, ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, बांग्लादेश, यूएई और मिस्र। इसका संभावित सदस्य हो सकता है नवा सदस्य उरुग्वे। संस्थापक सदस्यों की अगर बात करें तो ये है ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका।
एनडीबी की जो प्रारंभिक अधिकृत पूंजी है वो है 100 बिलियन डॉलर। अब आगे बढ़ते हैं और इसकी आरंभिक अभिदान पूंजी 50 अरब डॉलर है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट है यूएनईएसपीए। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस संघाई चीन में, मुख्यालय है बैंकॉक थाईलैंड। सदस्य देशों की बात करें तो तिरपन सदस्य हैं और नौ सहयोगी सदस्य हैं और भारत जो है ये इसका सदस्य है, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। कार्यकारी सचिव कौन है इसके? ये हैं सुश्री अर्मिडा सालसिया अलिस अलिस जहबाना, ठीक है। इसका शॉर्टकट कुछ याद कर लीजिएगा, इतना बड़ा नाम है इनका। आगे है यूएनईपी। यूएनईपी बहुत इंपॉर्टेंट। इसकी स्थापना की गई पाँच जून 1972 को, मुख्यालय है नैरोबी केन्या में। सदस्य हैं इसके एक सौ तिरानवे और कार्यकारी निदेशक हैं इंगर एंडरसन। इनका कार्यकाल चार साल के लिए था, इनका कार्यकाल सॉरी चार साल के लिए है। आगे बढ़ते हैं यूएनएफपीए यानी संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में, मुख्यालय है न्यूयॉर्क शहर यूएसए। कार्यकारी निदेशक हैं नतालिया कनेम। तो यूएनएफपीए जो है ये संयुक्त राष्ट्र की यौन और प्रजनन स्वास्थ्य एजेंसी है। हमारा मिशन एक ऐसी दुनिया को पहुंचाना है जहां हर गर्भावस्था की ज़रूरत हो और हर प्रसव सुरक्षित हो और हर युवा की क्षमता पूरी हो। ये इसका ये है मोटो है यूएनएफपीए। अब आगे बढ़ते हैं यूनिसेफ के बारे में भी देख लीजिए। यूनिसेफ क्या है? ये है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। स्थापना की गई दिसंबर 1946 में, जिसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट। कार्यकारी निदेशक हैं इसके कैथरीन रसेल और यूनिसेफ जो है ये 190 से अधिक देशों में काम करता है। तो देखिए गुट निरपेक्ष आंदोलन नैम, ठीक है, इसकी स्थापना की गई 1961 में। इसका मुख्यालय है मध्य जकार्ता इंडोनेशिया। सदस्यता देखिए 120 सदस्य हैं। और देखिए पहला जो नैम शिखर सम्मेलन है, नाम शिखर सम्मेलन, ये 1961 में बेलग्रेड यूगोस्लाविया में हुआ था। अफ्रीका से तिरपन देश, एशिया से उनतीस, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन से 26 और यूरोप, बेलारूस, अजरबैजान से दो देश, 20 देश और 10 अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं जो कि नैम के पर्यवेक्षक हैं, ठीक है। नैम के संस्थापक देखिए ये थे यूगोस्लाविया, भारत, मिस्र, घाना और इंडोनेशिया। गुट निरपेक्ष आंदोलन 1961 में बेलग्रेड यूगोस्लाविया में भारतीय प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू, यूगोस्लाविया के राष्ट्रपति जोसिप ब्रोज टीटो, मिस्र के राष्ट्रपति गमाल अब्देल नासिर, घाना के राष्ट्रपति नकरमाह और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो की एक पहल के माध्यम से इसको स्थापित किया गया था, ठीक है। याद रखिएगा इसमें एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि जब नैम की स्थापना हुई तो भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो याद रखिएगा जवाहरलाल नेहरू के समय में। अगला है विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ, स्थापना की गई 23 मार्च 1950, मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, अध्यक्ष हैं अब्दुल्ला अल मंडौस यूएई के, ठीक है। ये जो है ये एक अंतर सरकारी संगठन है डब्ल्यू एम ओ, ठीक है। डब्ल्यू एम ओ में देखिए एक सौ तिरानवे सदस्य हैं, जिसमें एक सौ सतासी सदस्य देश और छः क्षेत्र शामिल हैं, ठीक है, जो कि अपनी स्वयं की मौसम संबंधी सेवाएं बनाए रखते हैं। अगला आ गया आपका यूनिडो। यूनिडो मतलब संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन। स्थापना की गई नवंबर उन्नीस में, मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रिया में। सदस्य देशों में देखें तो एक सौ बहत्तर इसके सदस्य हैं और महानिदेशक हैं इसके गर्ड मुलर, ठीक है। अब अगला देखते हैं। अगला है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ यानी आईटीयू, जिसकी स्थापना 17 मई अठारह सौ पैंसठ में, मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड, महासचिव हैं इसके डोरेन बोगडान मार्टिन। सदस्यों की बात करें तो एक सौ तिरानवे सदस्य राज्य और 900 से अधिक कंपनियों की सदस्यता है इसको। तो मार्टिन ने 1 जनवरी 2023 को आईटीयू के महासचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया था और सदस्य राज्यों द्वारा उनके ऐतिहासिक चुनाव ने उन्हें एक सौ सत्तानवे वर्षीय संगठन की प्रमुख बनाने वाली पहली महिला बना दिया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आईटीयू की पहली महिला महासचिव। फिर आता है आईएमओ यानी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, जिसकी स्थापना की गई 1948 में, मुख्यालय है इसका लंदन यूनाइटेड किंगडम में। ये इसके महासचिव हैं आर्सेनियो एंटोनियो डोमिंग्वेज वेलास्को, ठीक है। सदस्य देशों की बात करें तो 175 सदस्य राज्य हैं। नवीनतम सदस्य है इसका बोत्सवाना, जो कि अक्टूबर 2021 में शामिल हुआ था। भारत जो है ये इसका हालिया सदस्यों में से एक था, उन्नीस सौ उनसठ में सदस्य राज्य के रूप में शामिल हो गया था आईएमओ में। फिर है आईसीएओ यानी अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन, स्थापना की गई उन्नीस सौ सैंतालीस में, मुख्यालय है इसका मॉन्ट्रियल कनाडा में। एक सौ तिरानवे इसमें सदस्य हैं, जिसके अध्यक्ष हैं सल्वातोर इस्किया चिटानो इटली के। शिकागो सम्मेलन 1944 में, फिर आईसीएओ सात अप्रैल, सात अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को बना, <clears throat> ठीक है। आगे देखते हैं आईपीसीसी यानी जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सरकारी पैनल, जिसकी स्थापना की गई 1988 में, मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। आईपीसीसी में एक सौ पंचानवे सदस्य हैं वर्तमान में और अध्यक्ष हैं इसके जिम रिस्की। तो दोस्तों देखिए, ये हमने कंप्लीट कर लिया अंतर्राष्ट्रीय संगठन और भारत के भी कुछ संगठन। तो इसमें देखिए फैक्ट बहुत ज़्यादा है, फैक्ट बहुत ज़्यादा है। आप लोग कंप्लेन करते हैं ना कि बार बार कि फैक्ट बहुत ज़्यादा है, याद नहीं होता है। तो बेसिकली देखिए ये वीडियो जो है कम से कम पहली बात तो दो बार सुन लीजिएगा, दो बार सुन लीजिएगा। अब इसमें से देखिए एलिमिनेट क्या करना है, जो भी संगठन आपके न्यूज़ में है, जैसे आपका यूनेस्को हो गया, डब्ल्यू एच ओ है, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ है और एपेक है, जी टेवन, जी ट्वेंटी है, जी सेवन है, ये सारी चीज़ें जो आप न्यूज़ में बार बार सुनते हैं उनके बारे में पढ़ लीजिएगा, उनका नाम, दूसरा उनका मुख्यालय और तीसरा उसमें अध्यक्ष, ठीक है। और तीसरी चीज़ आती है और आपको याद करना है, बस ये देख लीजिएगा कि भारत किस में अध्यक्ष है और वो इम्पॉर्टेंट है ज़्यादा, और भारत किस में अध्यक्ष नहीं है उनका नाम, ठीक है। तो बस ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। Thank you so much.